दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है हमारे YouTube channel CS AKY BOLLYWOOD NEWS पर। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा कि अभी इस वक्त बॉलीवुड एक्टर सलमान खान को लेकर खूब खबरें आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सलमान खान के चाहने वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जिसकी जानकारी एक पोस्टर के थ्रू हम सभी को मिल चुका है। तो दोस्तों चलिए एक एक खुशखबरी की बात करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि सलमान खान की आने वाली फिल्मों में सबसे पहला नाम आता है साजिद नाडियाडवाला की फिल्म सिकंदर, जो ईद 2025 में रिलीज होगी। इस फिल्म की शूटिंग सलमान खान कर रहे हैं। वहीं दोस्तों दूसरी फिल्म निर्माता करण जौहर की फिल्म द बुल 2026, तीसरा साउथ के दिग्गज निर्देशक एटली कुमार की दो फिल्में जिसमें सलमान खान मुख्य भूमिका में है। पांचवी फिल्म निर्माता अरबाज खान की दबंग चार, छठवीं फिल्म साजिद नाडियाडवाला की किक दो और सातवीं फिल्म यशराज बैनर की टाइगर वर्सेस पठान आने वाली फिल्में हैं। सलमान खान बॉलीवुड के मेगास्टार हैं। सलमान खान एक ऐसे सुपरहिट फिल्म स्टार है जो फिल्मों में आते हैं तो बॉक्स ऑफिस पागल हो जाता है और जब टीवी पर आते हैं तो टीआरपी पागल हो जाती है। सलमान खान बॉलीवुड के भाईजान के नाम से पहचाने जाने वाले सलमान खान के दुनिया भर में कई फैंस हैं जिन्हें सलमान खान की फिल्म रिलीज होने का बेसब्री से इंतजार रहता है। सलमान खान भी अपने फैंस को ईद पर तोहफा देने अपनी मनोरंजक उपहार में लाते हैं, लेकिन साल 2024 में सलमान खान की कोई भी फिल्म रिलीज नहीं हुई। अब साल 2025 से फिर से बॉक्स ऑफिस पर अपना राज करने आने वाले हैं। दोस्त लिस्ट नंबर वन पर आता है सिकंदर। साजिद नाडियाडवाला की फिल्म सिकंदर में सलमान खान काम कर रहे हैं और इसकी शूटिंग भी चल रही है और इसी के साथ भाईजान की फिल्म ईद के पाक त्योहार 2025 के अवसर पर रिलीज होगी। सिकंदर का निर्देशन ए आर मुरुगदॉस कर रहे हैं। निर्माता साजिद नाडियाडवाला और सलमान खान के बनने वाली फिल्म अब तक सुपरहिट साबित हुई है और अब एक बार फिर से सलमान खान ने साजिद नाडियाडवाला के साथ कमर्शियल हाथ मिलाया है। दोस्त ऑपोजिट की बात करें तो इस फिल्म में सलमान खान के अपोजिट अभिनेत्री रश्मिका मंदाना मुख्य हीरोइन का किरदार निभाएंगी और दोस्त ये पहली बार है जब रश्मिका और सलमान एक साथ किसी फिल्म में काम कर रहे हैं। फिल्म सिकंदर की एक और खासियत है कि इस फिल्म में तीन विलन हैं। बाहुबली फेम अभिनेता सत्यराज मुख्य विलन के तौर पर सलमान खान के साथ भिड़ते नजर आने वाले हैं। लिस्ट नंबर टू पर आता है करण जौहर की film the bull. Megastar Salman Khan और निर्माता करण जौहर 25 साल बाद फिर से एक फिल्म में काम करेंगे जिसका नाम द बुल रखा गया है। खबरों के अनुसार यह फिल्म एक बायोग्राफी फिल्म है जो असली जिंदगी पर आधारित फिल्म है जिसमें 1988 के मालदीव हमलों को दिखाया जाएगा। सलमान खान और करण जौहर 26 साल बाद एक लंबे समय के बाद एक बार फिर काम कर रहे हैं। इससे पहले दोनों ने फिल्म कुछ कुछ होता है उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक साथ काम किया था। रियल लाइफ स्टोरी पर बनने वाली फिल्म द बुल में सलमान खान एक पैरामिलिट्री अफसर का किरदार निभाते दिखेंगे। इस फिल्म में मालदीव में हुए आतंकी हमलों को दिखाया जाएगा।
अब लिस्ट नंबर थ्री पर आता है साउथ सिनेमा में एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में देने वाले निर्देशक एटली कुमार सलमान खान के साथ फिल्म बनाने जा रहे हैं। खबर है कि एटली कुमार के पास दो फिल्में हैं, जिनमें एक तो सलमान खान के साथ भव्य निर्माण करना चाहते हैं तो वहीं दूसरी फिल्म जो है वह दो मुख्य किरदार फिल्म है जिसमें सलमान खान और रणवीर सिंह के साथ बनाने की योजना है। इसके लिए काम चल रहा है। एटली कुमार सलमान खान और रणवीर सिंह को एक साथ के बड़े पर्दे पर देखना काफी दिलचस्प होगा। दोस्तों सलमान खान की एक्शन फिल्म जो एटली कुमार ने फाइनल कर दिया है। डायरेक्टर एटली कुमार की फिल्म जिसमें सलमान खान मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं, इस फिल्म को सन पिक्चर्स प्रोड्यूस करने वाला है। यह एक मेगा बजट फिल्म होगी। इस फिल्म पटकथा के काम में एटली कुमार व्यस्त है, इसलिए इस फिल्म की शूटिंग अगले साल यानी 2025 से शुरू होगी और साल 2026 में रिलीज हो सकता है। अब लिस्ट नंबर फोर पर सलमान खान की सबसे बड़ी हिट मानी जाने वाली फिल्म दबंग का चौथा भाग बनाने की योजना है। फिल्म दबंग साल 2010 में ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इसके दो अन्य भाग दबंग दो और दबंग तीन ने बॉक्स ऑफिस पर बम्पर कमाई की थी। वहीं अब दबंग चार भी बनने जा रही है। प्रोड्यूसर अरबाज खान ने कुछ दिनों पहले एक इंटरव्यू में इसकी पुष्टि की थी। उन्होंने कहा था कि सलमान खान का दबंग चार बनाने का मन है। अरबाज खान और सलमान खान अपने प्रेजेंट प्रोजेक्ट में बिजी हैं, जैसे ही समय मिलेगा हम दबंग चार पर काम शुरू कर देंगे। इसके पहले खबर आई थी कि फिल्म दबंग चार कहानी तिग्मांशु धूलिया लिख रहे हैं, लेकिन तिग्मांशु की कहानी सलमान खान को पसंद नहीं आई। और अब दोस्तों बारी आती उसकी जिसके बिना सलमान खान को किक नहीं मिलता। जी हाँ दोस्तों, लिस्ट नंबर फाइव पर किक दो की चर्चा हो रही है। बता दूं कि साल 2014 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म किक के सीक्वल का इंतजार दर्शकों को बेसब्री से है। इस फिल्म के रिलीज के कुछ समय बाद किक दो बनाए जाने की घोषणा हुई थी। फिल्म के प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला ने जुलाई 2023 में किक दो के निर्माण की घोषणा करते हुए कहा था कि कहानी तैयार है, सलमान खान भी कहानी सुनकर राजी है, लेकिन इसके आने में अभी समय है। इस फिल्म के निर्माण के लिए वह एक बेहतरीन समय, अवसर और बड़े स्केल की जरूरत है। फिलहाल साजिद नाडियाडवाला सलमान खान के साथ फिल्म सिकंदर के निर्माण में लगे हुए हैं। संभवतः इस फिल्म के रिलीज के बाद ही किक दो पर काम शुरू हो पाएगा। लिस्ट नंबर सिक्स पर सलमान खान की नेक्स्ट फिल्म की लिस्ट में टाइगर वर्सेस पठान भी शामिल है। सलमान खान का टाइगर किरदार और शाहरुख खान का पठान किरदार दोनों फिल्मों को मिलाकर एक नया मनोरंजन मसाला दर्शकों को पेश करने की एक बेहतरीन योजना है। यशराज बैनर की फिल्म एक था टाइगर सलमान खान ब्लॉकबस्टर फिल्म है। इसके दो सीक्वल भी सुपरहिट साबित हुए हैं। साल 2023 में सलमान खान फिल्म टाइगर तीन लेकर आए थे, जो बॉक्स ऑफिस पर सफल फिल्म रही है। इस फिल्म में शाहरुख खान की अतिथि भूमिका निभाई थी और शाहरुख खान की फिल्म पठान में सलमान खान ने टाइगर की अतिथि भूमिका अदा की थी, जिसे देख फैंस काफी खुश हुए थे। इस फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम जारी है और साल 2025 में इसकी शूटिंग शुरू हो सकती है, जो साल 2026 में रिलीज होने की संभावना है।